नमस्कार दोस्तों, Kurukshetra University में वेरियस कोर्सेज में एडमिशन के लिए 2024-25 सेशन के लिए फॉर्म जो है शुरू हो चुके हैं। मैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं, वो कौन-कौन से कोर्सेज हैं, उनकी अंतिम तिथि क्या है, कैसे अप्लाई होगा, कौन-कौन से कोर्स के लिए आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा, कितनी फ़ीस आप लोगों की जो है एडमिशन के लिए लगने वाली है। दोस्तों, U E T, U I E T, U T D के अंडर जितने भी कोर्स हैं, जैसे M A, M S C, L L B, सभी डिप्लोमा कोर्सेज, एम टेक, सभी के लिए एडमिशन फॉर्म जो है शुरू हो चुके हैं। आप यदि जानना चाहते हैं वो अन्य सभी कोर्सेज कौन-कौन से हैं, कितनी फ़ीस लगने वाली है, कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, तो आखिर तक इस वीडियो पर बने रहें और इस वीडियो को अपने सभी ग्रुप में सभी दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिए जो भी Kurukshetra University में एडमिशन लेने के इच्छुक हैं। आप हमारा Naukri Crunch का यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम का चैन-, टेलीग्राम का चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सबसे पहले यहाँ पे Kurukshetra University की वेबसाइट पर जाएंगे। जैसे ही आप इस पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे एडमिशन का सेक्शन मिलेगा। यहाँ पे रेगुलर कोर्स पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप रेगुलर कोर्स पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से नया नया लिंक ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे कंप्लीट जानकारियाँ जो हैं Kurukshetra University ने regular various courses regular admission के लिए दी हुई है। यहाँ पे लिखा हुआ है Kurukshetra University, Kurukshetra University category first university invite online application for admission to various program for the session 2024 और 25। यानी कि ये जो नोटिस है दो, तेईस मई को आया था। तेईस मई को जो है फॉर्म का नोटिस आ गया था और तेईस मई को ही जो है फॉर्म जो है शुरू हो चुके थे। यहाँ पे नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं, यहाँ पे एडमिशन का नोटिस दिया हुआ है। जैसे आप, आप यहाँ, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने सभी कोर्स की लिस्ट आ जाएगी। जैसे यहाँ पे आप M A, M S C, law, M mass communication, media tech, pharmacy management, यानी कि एम फार्मेसी मैनेजमेंट और tourism, hotel management, computer, library, physical education, education, music, M tech, certificate course, diploma, advance diploma, PG diploma, इनके अंडर जितने भी कोर्स आते हैं उन सभी में एडमिशन ले सकते हैं। आप यहाँ पे जाकर कर देख, देख सकते हैं एमए में कौन-कौन से कोर्सेज़ के लिए यहाँ पे एडमिशन अवेलेबल है, फाइन आर्ट के लिए कौन-कौन से कोर्स में यहाँ पे एडमिशन अवेलेबल है, कॉमर्स में यहाँ पे एम कॉम में एडमिशन ले सकते हैं, एमएससी में कौन-कौन से सब्जेक्ट में आप एडमिशन ले सकते हैं, एमए में कौन-कौन से में ले सकते हैं। लॉ के अंदर यहाँ पे आप L L B three years professional और B A L L B honours five year integrated programme में एडमिशन ले सकते हैं। L L M, L L M under S F में आप एडमिशन ले सकते हैं, एम फार्मेसी में एडमिशन ले सकते हैं, एम बी ए दो साल के कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पे आप कंप्लीट जानकारी देख सकते हैं। Computer diploma, computer M C A, M S C, computer science and software में एडमिशन ले सकते हैं, एम लाइब्रेरी में एडमिशन ले सकते हैं, बी लाइब्रेरी में एडमिशन ले सकते हैं, एम टेक में एडमिशन ले सकते हैं।
यहाँ पे सभी जानकारी दे रखी है। अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आप जो है कब से कब तक आप अपने फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे इम्पोर्टेंट डेट्स का सेक्शन दिया हुआ है। यहाँ जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे इम्पोर्टेंट डेट का जो सेक्शन है वो खुल के आ जाएगा। यहाँ पे सभी कोर्स के साथ में डेट लिखी हुई है कि कौन से कोर्स के लिए आप जो है 23 मई 2024 से फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप BA BEd, BSc BEd, BCom BEd यानी कि इंटीग्रेटेड जितने भी प्रोग्राम हैं उन सभी में यहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे बता देता हूँ, जैसे यदि आप लोग BA mass communication, BSc, BSc multimedia, BSc printing and packaging और सभी अन्य जितने भी इंटीग्रेटेड कोर्स हैं जो कि यूटीडी और यूआईईटी के अंदर आते हैं, उन सभी कोर्स में जैसे I T E I T E P, B A B Ed, B S C B Ed, B B com B Ed में आप लोग जो है तेईस मई से दो तेईस मई 2024 से 15 जून 2024 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। उसी तरह से दोस्तों यदि आप लोग M A, M S C, M com यानी कि मास्टर डिग्री वाले कोर्स जितने भी पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स हैं उनमें एडमिशन लेना चाहते हैं, बैचलर डिग्री में एडमिशन लेना चाहते हैं, पीजी डिप्लोमा में एडमिशन लेना चाहते हैं, एडवांस डिप्लोमा में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो वो सभी कोर्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। उन सभी कोर्स के लिए 23 मई से 15 जून तक आप एडमिशन ले सकते हैं। उसी तरह से यहाँ पे आपके जितने भी बाकी कोर्स हैं उन सभी कोर्स की जो है फार्म भरने की तिथि 23 मई को शुरू हो चुकी है और अट्ठाईस जुलाई तक अट्ठाईस जुलाई तक आप लोग लोग जो है जो अपना फॉर्म भर सकते हैं। एम एड कोर्स के लिए आपके जो शेड्यूल अभी जारी नहीं हुए हैं, जब भी जारी होंगे तो हम अपने Telegram Channel पर अपडेट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देता हूँ कि आपका जो एग्ज़ाम कौन कौन से कोर्सेज में एडमिशन के लिए होंगे। Schedule for of entrance test, GD and interview and physical efficiency test, PET of UG PG programme, वो सभी कोर्स यहाँ पे इस लिस्ट में हैं। यहाँ पे सभी कोर्स के लिए जो है टाइम मतलब एग्ज़ाम डेट और टाइम सब कुछ दिया हुआ है, यहाँ पे आप जा कर के चेक कर सकते हैं। ये पीडीएफ हम Naukri Crunch के Telegram Channel पर भी डाल देंगे, वहाँ से जा कर के भी देख सकते हैं। और जो ये लिंक है मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जा कर के भी आप लोग जो है देख सकते हैं। उसी तरह से दोस्तों अगर आप लोगों को इतना समझ में आ गया है, यदि कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों उसी तरह से मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ कि आप लोग अपनी फ़ीस कैसे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे फ़ीस स्ट्रक्चर दिया हुआ है, फ़ीस स्ट्रक्चर 2024-25 का लिंक इंस्ट्रक्शन के लिए यहाँ पीडीएफ दिया हुआ है। यहाँ पे जा करके आप लोग जो है अपनी सभी सेमेस्टर वाइज फ़ीस जो है चेक कर सकते हैं। जितने भी कोर्सेज हैं सभी कोर्सेज के लिए यहाँ पे फ़ीस दी हुई है। यहाँ पे आप मैनुअली जा करके आप चेक कर सकते हैं आसानी से। यदि आप लोगों को समझ में नहीं आएगा तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।
उसी तरह से दोस्तों यहाँ पे आप लोगों का जो है एलिजिबिलिटी एंड सीट्स, यानी कि यहाँ पे जो दिया हुआ है, आप जिस भी कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उस कोर्स के लिए यहाँ पे आपकी एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी दी हुई है कि किस क्वालिफिकेशन के बेसिस पे आप इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। जिस भी डिप्लोमा कोर्सेज में, जिस भी बैचलर डिग्री में, जिस भी मास्टर डिग्री में आप जो यूटीडी और यूआईईटी के अंडर आते हैं को में कोर्सेज ले कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जा कर के जो है चेक कर सकते हैं कि उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों का कंप्लीट नोटिफिकेशन दिया हुआ है, कुछ अन्य जानकारी जो भी है आप यहाँ से जा कर के देख सकते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको सभी स्टेप एडमिशन का नोटिस में सभी स्टेप कौन कौन से कोर्स के लिए एडमिशन आप लोग ले सकते हैं, कब से कब आप फार्म भर सकते हैं, फीस कितनी लगने वाली है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का पूरा प्रोसेस मैंने यहाँ पे बता दिया है। उसके बाद दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो जब भी मेरे पास कोई फॉर्म आएगा तो मैं अलग से वीडियो बना करके आपको फॉर्म भरने का तरीका बता दूंगा। अभी मैं आप लोगों को मोटा मोटा यहाँ पे जानकारी दे देता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन के लिंक पे जाएंगे तो आपके सामने नया फॉर्म जो है ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे यदि आप हरियाणा स्टेट से बिलोंग करते हैं तो हरियाणा स्टेट, यदि आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो अदर स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे do you have आधार, जैसे आपके पास पूछ रहा है कि अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आपसे आधार के बारे में पूछेगा, तो आपने यहाँ पे आधार है तो यस कर देना है, आधार नहीं है तो नो कर देना है। तो उसके बाद दोस्तों यदि आप लोग हरियाणा स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप लोग यहाँ पे पीपीआईडी यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। अगर आपके पास पीपीआईडी नहीं है तो यहाँ पे आप क्लिक करके आप अपना आधार नंबर डाल के अपनी पीपीआईडी देख सकते हैं। और उसके बाद अगर पीपीआईडी नहीं है तो यहाँ पे I don't have PPID click करके यहाँ पे आधार एंटर करके आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। उसी तरह से आप जो हरियाणा स्टेट के सभी कैंडिडेट हैं, लगभग सभी के पास हरियाणा फैमिली आईडी होगी, तो आप लोगों को यहाँ पे पीपीआईडी के पे सिलेक्शन पे सेक्शन पे क्लिक करना है, पीपीआईडी एंटर करना है। सभी आपके जितने भी पीपीआईडी में आपके मेंबर हैं सभी की यहाँ पे लिस्ट जारी हो जाएगी। आपने यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करना है, जिस जिसके भी नाम आएंगे, जिसके लिए भी आपने फॉर्म भरना है उसका नाम सेलेक्ट करना है, ओटीपी वेरीफाई करना है। उसके बाद आप लोगों के पास जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जैसे आप यानी कि मास्टर डिग्री में एडमिशन लेना चाहते हैं तो अपनी एजुकेशन डिटेल फिल करके और फ़ोटो साइन अपलोड करके फ़ीस भर के अपना फॉर्म जो है सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो कृपया इस वीडियो को अपने सभी मित्रों के पास, सभी ग्रुप में, सभी के पास ज़रूर शेयर कीजिए ताकि सभी को जानकारी लग सके कि Kurukshetra University में जो है यूटीडी और यूआईटीडी यूआईईटी के अंडर जितने भी प्रोग्राम थे सभी के लिए एडमिशन शुरू हो चुके हैं। धन्यवाद।